सफल एक्जाम चैनल में आप सभी का स्वागत है बसंत पंचमी की धेर सारी सुब कामना है आज हम लोग तिर्भूच को जानेंगे तिर्भूच क्या होती है तिर्भूच तीन रेखाखंडों से बनी बंद आगिरती को तिर्भूच कहते हैं यहां A B B C और A C रेखाखंड है रेखाखंड को भूजा भी कहा जाता है तिर्भूच को दो प्रकार से बाटा जा सकता है कोन के अधार पड़ और भूजा के अधार पड़ कोन के अधार पड़ तिर्भूच निमनलिखित तीन प्रकार के होते हैं पहला नियून कोन तिर्भूच दुसरा सन कोन तिर्भूच तीसरा अधिक कोन तिर्भूच नियून कौन तिर्भूच जिस तिर्भूच का सभी कौन 90 डिग्री से कम हो उसे नियून कौन तिर्भूच कहते हैं यहां कौन A बड़ावर 60 डिग्री, कौन B बड़ावर 60 डिग्री और कौन C बड़ावर 60 डिग्री यहां कौन A का मान, कौन B का मान, कौन C का मान, तीनों का मान 90 डिग्री से कम है इसलिए यहां नियून कौन तिर्भूज वे दुसरा समकौन तिर्भूज, जिस तिर्भूज का एक कौन 90 डिग्री हो उसे समकौन तिर्भूज कहते है जिस तिर्भूज का एक कौन कम से कम एक कौन 90 डिग्री हो वह तिर्भूज समकौन तिर्भूज कहलाते हैं समकौन तिर्भूज यहां कौन B बढ़ावर 90 डिग्री है और कौन A बढ़ावर 45 डिग्री कौन C बढ़ावर 45 डिग्री तीसरा हम लोग करते हैं झाल झाल तिस्रा अधिक को तिर्वुच्च्च्च्च्च्च् एक को नबें डिग्री से अधिको उसे अधिक को तिर्वुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च एक सो पांस दिग्रे एक पैंटीज दिग्रे एक सिर्टेस दिग्रे एक चालिज डिग्रे यहां कोंड बी का मान नभ्य डिग्री से अधीक है इसीलिए यहां अधीक कों तिर्भूज हुआ यहां कौन A बढ़ाबर 35 डिगरी कौन B बढ़ाबर 105 डिगरी कौन C बढ़ाबर 40 डिगरी है यह हम लोग कौन के अधार पर तिर्भूज को समझे अब हम लोग भूजा के अधार पर तिर्भूज को जानेंगे भूजा के अधार पर तिर्भूज तीन परकार के होते हैं, पहला संबाहु तिर्बूच या शम्त्री बाहु तिर्बूच दूसरा सम्द्वी बाहु तिर्बूच तीसरा सम्द्वी बाहु तिर्बूच आते हैं लोग सम्द्वी बाहु तिर्बूच को जामते हैं सम्द्वी बाहु तिर्बूच या सम्द्री बाहु तिर्बूच सम्मिन्स होता बड़ाबर बाहु मिन्स होते हैं भूजा अर्थात बड़ाबर भूजा तीनों भूजा जब बड़ाबर होते हैं अर्थात जिस तिर्बूच के तीनों भूजा आपस में बड़ाबर हो अर्थात समान होते हैं जिस तिर्बूच के तीनों भूजा आपस में बड़ाबर हो अर्थात समान होते हैं उसे सब्वाव तिर्बूच करते हैं जैसे कि आपकोटे हैं कि इस दिंदल इसन लादए फिश्द सेंटीमेटर बी सी का मांद भी तक सेंटीमेटर एसी का मांद भी शीच सेंटीमेटर यहां AB बढ़ावड BC बढ़ावड AC तीनो कमान 6 cm है यह तीनो भुजा बढ़ावड है इसलिए यह संभाहुत इरभुज हुए दूसरा बढ़ते हैं संभी वाहुत इरभुज दूसरा बढ़ते हैं संभी वाहुत इरभुज जीस्तिर्भुज का दो भुजा आपस में बराबर हो उसे संभी वाहुत इरभुज काते हैं जीस्तिर्भुज का दो भुजा या दो रेखा खंद आपस में बराबर हो उसे संभी वाहुत इरभुज काते हैं जैसे यहां जहां एबी कामान 7 संटीमीटर एबी कामान 7 संटीमीटर बी सी कामान 8 संटीमीटर है यहां एबी और एबी दोनों आपस में बड़ाबर हैं इसलिए यह संद्वी बहुत तिर्भूज है, संद्वी बहुत तिर्भूज का पढ़िवासा होता है, जिस तिर्भूज का दो भुजा आपस में बड़ाबड हो, उसे संद्वी बहुत तिर्भूज कहते हैं, यहां AB और AC दोनों कामान 7 cm है, इसलिए यह संद्वी बहुत ति कि तीसरा पढ़ते हैं विसंबाव तिर्भूच जिस्तिर्भूच का कोई भी भूजा आपस में बरावर ना हो उसे हैं विसंबाव तिर्भूच काते हैं विजाएं से मैं वी शना सब्सक्राइब और इसमान आइए पर्चेज नाएं और ते दो तो श्रूर नाइए अध्यार अध्यां आप बीसी का माण 5 cm एप एसी का माण शीक इंटिमीटर या एभी कि एबी नौट ऑडिक्वेल 15 नौट एकुएल टूस्था से अर्थाक यहां तीनों में से तीनों भुजा किसी का बडावर नहीं है अपस में यह बडावर नहीं है इसलिए यहां बिसंबाहुत तृभुज हैं विसंबाहुत criter ह। की परिवासा हlti है जिस तिर्भुज का कोई भिजा आपस में बरावर ना हो उसे दिसंबाहुत तिर्भूज करते हैं यहां A B का मान 4 cm BC का मान 5 cm AC का मान 6 cm है तीनों भूज आपस में बरावर नहीं है इसलिए यहां विसम्भाहू तिर्भूज हुए है कि हम लोग शुरुवात से एक बार इस क्लास का डिवीजन कर लेते हैं तिर्भूज तीन रेखा खंड़ों से या तीन भूजाओं से बनी बंद आकिरती को तिर्भूज कहते हैं तिर्भूज ये आकिरती तिर्भूज की है तिर्भूज को दो परकार से बाटा जा सकता है कोन के अधारपड और भूजा के अधारपड कोन के अधार पड तिर्भूज तीन प्रकार के होते हैं पहला नियून कोन तिर्भूज दूसरा अधिक कोन तिर्भूज तीसरा सम कोन तिर्भूज नियून कोन तिर्भूज जिस तिर्भूज का सभी कोन 90 डिगरी से कम हो उसे नियून कोन तिर्भूज कहते हैं अधिक कोन तिर्भूच जिस तिर्भूच का एक कोन 90 डिग्री से अधिक हो उसे अधिक कोन तिर्भूच कहते हैं समकोन तिर्भूच ऐसे तिर्भूच जिसका एक कोन 90 डिग्री हो उसे समकोन तिर्भूच कहते हैं कोन के अधार पर तीन परकार के, पहला नियून कोन तिर्भूच, दुसरा सम कोन तिर्भूच, तीसरा अधी कोन तिर्भूच, अब हम लोग भुजा के अधार पर तिर्भूच को समझते हैं, भुजा के अधार पर तिर्भूच तीन परकार के होते हैं, पहला सम बाहु तिर् रवावाखल कोशक्च दूसरा संद्वी बाहुत्र वूच। तीसरा विशम बाहुत्र संभाँतिर वूच। जिस संभाँतिर वूच।ны थम। यृण क्यान दॉन भूचा अपसमें बड़ावर्वूय संभ्राव कुछ इसका कोई भी भूज अपस में बराबर नौध कोई भूज आपस में बराबर ना हो उससे भी शंबावू द्रभाब capitalist क्याते हैं अब इसका कोई भूज आपस में बराबर नहीं है इसलिए इसे उसम भान तरभूज आ जाता है हम लोग इसमें पढ़ते हैं रेखाखंड क्या होता है रेखाखंड या भूजा रेखाखंड या भूजा मतलब होता है ऐसी आकिरती जिसका दोनों और अंतिम बिंदू हो या ऐसी आकिरती जिसका दोनों और अंतिम बिंदू हो उसे रेखाखंड काते हैं जैसे जैसे मैं देखते हैं यहां यह रेखाखंड है बें भूजा रेखाखंड क्या आपड़ती है ऐसी होती है यह रेखाखंड है दूसरा हम लोग पढ़ते है किरन किरन ऐसी आकिर्थी आकिर्थी जिसका एक और अंतिम बिंदु हो कि जैसे कि इस आकिर्थी का अंतिम बिंदु है लेकिन भी अंतिम बिंदु नहीं है क्योंकि वी के बाद भी बढ़ते जला गया है यह आकिर्थी इसलिए वी को अंतिम बिंदु नहीं कहा जा सकता है तीसरा पड़ते हैं रेखा क्या होता है अर्थाद लाइन हैं आप एकिर्थीं है जिसका कोई अंतिम बिंदु नहीं हो है यह कि यहां नहीं एक और नहीं बी कि और अन्तिम बिंदू है यह दोनों और बढ़ते ही चला जा रहा है इसलिए इसे रेखा कहा जाता है रेखा मतलब ऐसी आकिर्थी जिसको सुरी जिसका जिसका कोई अंतिम बिंदू ना हो नो एक की और नहीं बी की और पढ़ते हम लोग बिंदू ऐसी आकिर्थी जिसकी मोटाई लंबाई चोडाई बिंदू को एक हो उसे बिंदू करते है अंथ आकिर्थी जिसकी मोटाई लंबाई Betsy चौड़ाई नहों उसे बिंदू करते हैं बिंदू मींज इसे नहीं मोटाई होती है नहीं चौड़ाई होती है इसकी नहीं उचाई होती है यह बिंदू होती है बिंदू से ही रेखा खन, रेखा या किरन ये सभी का निर्मान होता है बिंदू के समू से ही कोई भी आकरती की निर्मान होती है और इसी से हम लोग आगे जियोमेट्री को पढ़ते है